Hello everyone, welcome once again on my YouTube channel. तो आई होप आप सब अच्छे और ठीक होंगे और अपनी पढ़ाई लिखाई तैयारी हमारे क्विज के साथ साथ मॉक टेस्ट के साथ साथ बहुत ही अच्छे तरीके से कर रहे होंगे। तो आज हमने कर लिया है अपना जिम्नोस्पर्म का क्विज टेलीग्राम ग्रुप पे पार्ट सेकेंड। यहाँ पे थर्टी क्वेश्चन थे। अगर अभी तक आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप में ज्वाइन नहीं हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप ज्वाइन कर लीजिए हमारे ग्रुप को, जहाँ पे हम डेली सात बजे क्विज करते हैं। बहुत लोग क्विज देते हैं, आप अपना रैंक भी देख सकते हैं। ओके, और मॉक टेस्ट चल रहा है, कल है मार्फोलॉजी का मॉक टेस्ट, आप पे करके ज्वाइन हो सकते हो। चलो हम क्वेश्चन देखते हैं पहले, फिर बातें तो होती रहेगी। वीडियो को लाइक कर दिया, कर दिया, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दिया, ओके कर दिया। तो चलिए हम शुरू करते हैं। Inverted omega shaped arrangement of vascular bundle is found in, तो inverted omega shaped vascular bundle ऐसे ऐसे करके ठीक है रहता है ये inverted omega shaped vascular bundle Cycas के रैकिस में, रैकिस के बीच का पार्ट होता है जिससे लीफलेट जुड़ी होती है ना, ये होता है रैकिस, इधर ये लीफलेट रहती है। Okay got it. Among the following which does not belong to sporophytic generation in Pinus, तो भैया पूछ रहा है कि इसमें से कौन सा स्ट्रक्चर है जो does not belong to sporophytic generation. तो ये टू एन होगा, ये टू एन होगा, ये टू एन होगा। Endosperm, endosperm is haploid because it develop from the megaspore, तो ये गैमेटोफिटिक टिश्यू है आपका जिम्नोस्पर्म में। Get it. Two sterile spine in micro या मेगा स्पोरोफिल आर प्रेजेंट इन, तो, तो आप देखेंगे सिरेटोजेमिया होता है, सिरेटोजेमिया का मेगा स्पोरो, स्पोरोफिल देखेंगे तो वहाँ पे दो स्टेराइल ऐसे ऐसे करके इस स्पाइंस निकला रहेगा यहाँ किनारे किनारे पे ना, तो ये होता है सिरेटोजेमिया में। Got it. अगला क्वेश्चन है which one is not monotypic genera. तो देखिए मोनोटिपिक जेनरा क्या होते हैं, ऐसे जेनरा जिसमें सिर्फ सिंगल स्पीसीज प्रेजेंट हो। जैसे बायोटा में सिर्फ ओरिएंटेलिस रहेगा, जिंगो में सिर्फ बाइलोबा रहेगा। आपने जिंगो बाइलोबा को छोड़ के जिंगो माइलोबा फाइलोबा कुछ सुना है क्या? नहीं सुना है ना। तो जिंगो का सिर्फ बाइलोबा रहेगा, विल्विशिया का मिराबिलीज ही रहेगा हमेशा। लेकिन पाइनस का आप क्या क्या सुने हैं, Pinus wallichiana, Pinus sylvestris, Pinus gerardiana, insularis, बहुत सुने हैं ना। तो Pinus wallichiana is not a monotypic genera. Monotypic genera का मतलब आप समझ गए होंगे I hope. In which of the following vessel are found, तो देखिए कुछ जिम्नोस्पर्म है जिसमें वेसल होता है, लाइक नेटम हो गया, इफेड्रा, इसमें वेसल होता है भैया। नहीं तो जिम्नोस्पर्म में जो चीफ कंडक्टिंग टिश्यू होता है वाटर का, वो होता है आपका क्या, ट्रेकाइड। ओके, चलिए अगला हम क्वेश्चन चलते हैं। The endosperm in gymnosperm is form by, तो भैया जिम्नोस्पर्म में जो इंडोस्पर्म होता है वो हमेशा होता है हैप्लॉइड, क्योंकि ये बनता है आपका मेगा स्पोर से, माइक्रोस्पोर नहीं होगा, मेगा स्पोर से बनता है ना। चलो अगला क्वेश्चन चलते हैं।
Which one of the following plant are known known in fossil state but was later discovered in living state as well. तो भैया ये पहले फॉसिल था, बाद में लिविंग स्टेट में भी डिस्कवर्ड किया गया, ये था मेटासिकोया। पहले जैसे कि पहले क्या कह रहा है क्वेश्चन देखिए, First known in fossil state, पहले तो इसकी फॉसिल डिस्कवरी की गई, साइंटिस्ट ने देखा कहीं जंगल झाड़ी पहाड़ पर से मेटासिकोया का फॉसिल खोजा, फिर बाद में साइंटिस्ट ने इसको लिविंग स्टेट में भी खोज लिया कि जिंदा भी है। Got it. Birbal Sahni institute of palaeo botany, तो बीरबल साहनी पैलियो बॉटनिस्ट हैं, बहुत ही अच्छे हैं, ठीक है, फेंटाजाइलान वाइलान की डिस्कवरी किए हैं। तो ये इनका इंस्टीट्यूट कहाँ पे है? लखनऊ में है। अगला क्वेश्चन है, in gymnosperm pollination occur exclusively by the, main रूप से पॉलिनेशन जो Gymnosperm में होता है वो किस एजेंट के द्वारा होता है? देखिए साइकस पूछे तो आप वाटर लगाना हमेशा, क्योंकि साइकस में जूडोगैमस होता है फर्टिलाइजेशन, तो साइकस में वाटर लगा सकते हो। मतलब आप अगर ऐसे Gymnosperm के लिए पूछ रहे हैं तो भैया आप बताएँगे विंड होता है ना। Fruit are not form in gymnosperm due to absence of, तो देखिए ये सब ना बी एच यू के मेनली पी वाई क्यू है, मैं अभी ऐसे देखा पी वाई क्यू तो थे तो मैंने इंक्लूड किया है। तो आप सब देखिए बी एच यू के प्रीवियस में यही सब क्वेश्चन Gymnosperm से पूछे गए हैं और ऐसे ही क्वेश्चन आते हैं, तो आपको बिल्कुल भी घबराना नहीं है, कंफ्यूज नहीं होना है, खुद पे भरोसा रखना है, आप कर लोगे, ठीक है। तो फ्रूट क्यों प्रेजेंट नहीं होते Gymnosperm में? क्योंकि आपको पता है फ्रूट बनते हैं हमारा किससे, ओवरी से। Matured ovary is called as fruit या ripened ovary known as fruit, fruit. तो भैया ओवरी तो होता नहीं Gymnosperm में, तो अब यहाँ पे फ्रूट बनेगा नहीं, ओके। चलो, the classification of gymnosperm according to Sporn is based on, तो भैया स्पोर्न ने क्लासिफिकेशन किया Gymnosperm का, साइकेटोप्सिडा, कोरियोप्सिडा, ठीक है, बहुत सारे क्लासेस थे, पढ़ लेना आराम से। उन्होंने क्या क्या कंसीडर किया था क्लासिफिकेशन के लिए, तो उन्होंने देखा वुड किस तरह बना है, पिक्नोजाइलिक है, मैनोजाइलिक है, मोनोजाइलिक है, पॉलीजाइलिक है, लीफ फॉर्म कैसा है, मतलब डिप्लोजाइलिक वेस्कुलर बंडल है, नीडल शेप है, कैसा है उसका, सीड का स्ट्रक्चर कैसा है, वो बाइटेगमिक है, यूनिटेगमिक है। तो ये सब सारे क्राइटेरिया को लेके स्पोर्न ने क्लासिफिकेशन किया अपना Gymnosperm का। तो all of the above is the correct answer. The largest spermatozoid are present in, तो भैया देखिए सबको पता ही कि लार्जेस्ट जो, अ, स्पर्मेटिड होता है, स्पर्मेटोजॉइड, वो साइकस में होता है। साइकस का कोन भी बहुत बड़ा होता है, साइकस का सीड भी शायद ना, कोन और स्पर्म का आ, एक और चीज़ बड़ा है इसका, बताइए क्या, seed. I am correct, am I correct? Okay चलो। Ginkgo biloba the only living species of Ginkgoales has continue to live unchanged in the Triassic period of, तो देखो जिंगो बाइलोबा था ना, तो जिंगो बाइलोबा डोमिनेट करता था धरती पे मीजोजोइक ईरा में। तो उस समय जैसा था यह जिंगो बाइलोबा, आज भी ये लिविंग स्टेट में जिंगो बाइलोबा में कोई चेंज नहीं हुआ, ज्यों का त्यों आज भी वैसे ही जिंगो बाइलोबा देखा जाता है।
Which one of the following plant group dominated during the Jurassic period? तो देखो ये जुरासिक पीरियड में जैसे, आ, विलियमसोनिया प्लांट है वो बेनेटिटियल से बिलोंग करता है, तो बेनेटिटियल्स के मेंबर थे ये जुरासिक पीरियड में एकदम ज़्यादा डोमिनेट करते थे धरती पे। जब डायनासोर थे ना, तो आप देखोगे जुरासिक पार्क ऐसा मूवी ना, उसमें विलियमसोनिया प्लांट को अच्छे से दिखाया गया है ना, तो देखना जाके, मूवी वूवी देखने से फ़ायदा ही होता है। बस कुछ भी देखो, कुछ भी पढ़ो, कहीं भी कुछ करो आप, तो कुछ सीखो, आप सीखो बस, वहाँ पे बहुत सारे वर्ड मिलेंगे, कुछ चीज़ें होती हैं, ठीक है। ऑब्जर्वर बनो, be a great observer, observe करना सीखो चीज़ों को, तो आप बहुत कुछ चीज़ सकेंगे किताबों से परे जाके। ओके, चलो अगला क्वेश्चन हम चलते हैं। In which of the geological period the gain Lycopods, Equisetums and Cycadophyllales dominant on the earth? तो भैया ये, ये भी था कार्बोनीफेरस पीरियड, तो कार्बोनीफेरस पीरियड में ये सब इक्विसिटम, साइकेडोफिलिकल्स ये सब डोमिनेट करते थे हमारे अर्थ पे। ओके, तो ये टेरिडोफाइटा की बात कर रहा है, तो टेरिडोफाइटा डोमिनेट किए थे अर्थ पे during the Carboniferous period. Okay, अगला क्वेश्चन है बीरबल साहनी रिकंस्ट्रक्टेड। तो बीरबल साहनी ने रिकंस्ट्रक्टेड किया विलियमसोनिया सिवार्डियाना का। रिकंस्ट्रक्टेड का मतलब वही है ना भाई, फॉसिल वासिल को डिस्कवरी करके सारा लीफ रूट ऐसे डिस्कवर करके उसको प्लांट रूप में रूप दे देना। मान लो कोई ह्यूमन है, मर गया बेचारा गलती से कहीं भी दब वब के, अब उसका हाथ का हड्डी कहीं, पैर का हड्डी कहीं, खोपड़ी कहीं पे है, सारा कलेक्ट करके लाओ, उसको फिर से रिकंस्ट्रक्ट कर दो। तो वही किए थे बीरबल साहनी, लीफ लाए, स्टेम लाए, रूट लाए, विलियम सोनिया सिवार्डियाना को रिकंस्ट्रक्ट किया। The the lateral movement of water in leaflet of Cycas occur by, तो लेटरल मूवमेंट की बात हो जहाँ पे आप याद करना ऐसे करके इधर उधर मूवमेंट, ठीक है, लेटरल मूवमेंट, अपवर्ड नहीं। लेटरल मूवमेंट में ट्रांसफ्यूजन टिश्यू हेल्प करते हैं ना, ऐसे मान लो ये वैस्कुलर बंडल होते हैं ऐसे करके, ठीक है, तो यहाँ ये जो आपका एरिया है इधर मूवमेंट के लिए, यहाँ पे ये होते हैं आपके ट्रांसफ्यूजन टिश्यू, ठीक है, गॉट इट। चलो, the medicine of cancer Taxol is obtained from the bark of which plant? तो टैक्सोल जो है वो आपका टैक्सस से मिलता है, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। एफेड्रा से एफेड्रिन मिलता है भैया, जानते रहो। सीड ऑफ पाइनस प्रोसेसेस, कल भी ये क्वेश्चन था, पूछा था कितना जनरेशन होता है, तो आपने बताया था तीन होता है, आज आप जान जाओगे वो कौन-कौन से हैं। तो parent sporophytic as seed coat perisperm, मतलब ये डिप्लॉयड है। गैमेटोफिटिक लाइक इंडोस्पर्म, ये हैप्लॉयड है। फ्यूचर स्पोरोफाइट लाइक एम्ब्रियो, ये टू एन है। तो देखो ये तीन जनरेशन है, तो मतलब all of the above is the correct.
The microsporangium in Cycas microsporophyll are present in. तो भैया देखो कंफ्यूज नहीं होने का, जो माइक्रोस्पोरेंजियम माइक्रोस्पोरोफिल है ये हमेशा एबैक्सियल, यानी एबैक्सियल मतलब होता है लोअर साइड, ठीक है, लोअर साइड को बोलते हैं एबैक्सियल, अपर साइड को एडैक्सियल बोलते हैं। तो हमेशा माइक्रोस्पोरोफिल लोअर साइड पे रहेगा, गॉट इट। चलो अगला क्वेश्चन है, which one of the following gymnosperm is said to have double fertilization. Double fertilization discovered by eighteen, uh, by S G Navashin in 1898 in Lilium and Fritillaria, but it, it is also characteristic of सब gymnosperm like the ephedra, ठीक है, इफेड्रा में भी खोजा। मैं क्या कहा भाई, 1898 में एस जी नवाशीन ने खोजा था double fertilization Lilium and Fritillaria plant में, ठीक है। नॉर्मली देखा जाता है कि एक, एक मेल गैमेट फ्यूज करता है अपना किसके साथ, एक के साथ, और एम्ब्रियो बनाता है, लेकिन दूसरा मेल गैमेट फ्यूज करता है सेकेंडरी न्यूक्लियस के साथ और प्राइमरी एंडोस्पर्म न्यूक्लियस यानी पेन बनाता है। वो डिवाइड लगातार करता है, ठीक है, और क्या बनाता है, एंडोस्पर्म बनाता है। तो आपको पता होना चाहिए चीज़ों को। चलो, स्क्वेनाडेंड्रॉन गैग्नेटम इज कॉल्ड, तो स्क्वेनाडेंड्रॉन गैग्नेटम को हम बोलते हैं फादर ऑफ द फॉरेस्ट। तो याद कर लो भैया, मुझे नया क्वेश्चन मिला, फ्लेम ऑफ द फॉरेस्ट बोलते हैं किसको, बताओ कमेंट सेक्शन में देख रहा हूँ भाई, फ्लेम ऑफ द फॉरेस्ट किस प्लांट को बोलते हैं? हम्म, बताओ बताओ बताओ, देख रहा हूँ, वीडियो को लाइक नहीं किया, लाइक करो लाइक करो। फ्लेम ऑफ द फॉरेस्ट, बटुआ मोनोस्पर्मी, हम्म, आ, शायद मिमोसिस का मेंबर है, देख लेना एक बार आप। धाक, जंगल की आग, धाक बोलते हैं बटुआ को। हम्म, चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं, which of the following character are true for Cycas. Cycas के लिए कौन सा ट्रू है? साइकस में जो होता है पॉलीसाइक्लिक एंड मैनोजाइलिक वुड होते हैं, ठीक है। मैनोजाइलिक वुड मतलब मोर पैरेन्काइमा, पॉलीसाइक्लिक मतलब वैस्कुलर बंडल रिंग में बहुत सारे अरेंज होंगे, ठीक है, ये सही है। Presence of sponge like coralloid root, coralloid root होता है भैया। Male and female organ are present on separate plant. Cycas is a dioecious plant, तो सेपरेट सेपरेट प्लांट पे इसका होता है, मतलब all of the above is the correct answer. What cause sulphur cloud in temperate climate? भैया टेम्परेट क्लाइमेट जैसे कि जहाँ पे बहुत ठंडी पड़ता है, नॉर्थ पोल साउथ पोल, ऐसे मान लो यार टेम्परेट क्लाइमेट, ऐसे साउथ पोल की तरफ मत जाओ, हिमाचल चले जाओ, ठीक है, हिमाचल प्रदेश यार चले जाओ उधर, देखोगे ना वहाँ पे पाइंस वाइंस होते हैं, नहीं तो हॉलीवुड की मूवी देखोगे, अरे बहुत सारे मूवी में सल्फर क्लाउड को दिखाया गया अच्छे से ना, आप गूगल करके, सॉरी यूट्यूब पे जाके सल्फर क्लाउड का वीडियो देखना, अच्छे से मिल जाएगा आपको। तो वो होता है ना एक्चुअली में पाइनस का जो पॉलन ग्रेन होता है बहुत ज़्यादा अमाउंट में रिलीज हो जाता है, तो इसी वजह से तो मेल गैमेटोफाइट ऑफ पाइन उसी को तो बोलते हैं भाई। देखो ये जो आपका पॉलन ग्रेन है ये पार्शियली डेवलप मेल गैमेटोफाइट को ही बोलते हैं। आपसे पूछे partially develop, develop male gametophyte क्या है, एंथर है कि पॉलन है, तो आप पॉलन बताना हमेशा। चलो एडिबल होगा, edible dry fruit from gymnosperm is, तो जिम्नोस्पर्म से कौन सा फ्रूट मिलता है भैया? कसेव नट तो एक तरह का नट है, ये होगा नहीं। कोकोनट ड्रूप है, चिलगोजा होगा, Pinus gerardiana. Which wood is use for making pencil?
Which used for making pencil, pencil के लिए जूनिपेरस का यूज करते हैं। आप बताइए क्रिकेट बैट बनाने के लिए और हॉकी बैट, हॉकी का स्टिक बनाने के लिए कौन सा यूज किया जाता है? प्लांट का wood, okay, Morus, Morus, Salix, Morus, okay. मैं बता दे रहा हूँ, आप गूगल करना, आपको अगर पता नहीं है कोई बताओ मोरस किसके लिए और सेलिक्स किसके लिए। ओके चलो आगे चलते हैं, बताते रहो आप। मोस्ट जिम्नोस्पर्म हैज, तो जिम्नोस्पर्म में भैया जो होता है देखो आर्चिगोनिया तो बहुत सारे में रहता है। एक कॉन्सेप्ट समझ लो, आपके चैप्टर में आपके सिलेबस में आर्चिगोनिएट दिया है, तो एक ट्रिक बताता हूँ, ध्यान से सुनना। ए से होता है आर्चिगोनिया, ए से होता है एब्सेंट, ए से होता है एल्गी और ए से होता है एंजियोस्पर्म। तो ए ए ए ए मतलब archegonia absent in algae and angiosperm along with fungi, क्योंकि एल्गी की तरह फंजाई होता है। तो आर्चिगोनिया कहाँ कहाँ रहेगा? ब्रायो, टेरिडो एंड जिम्नो में। तो जिम्नो में भी जो हायर जिम्नो, जिम्नोस्पर्म हो गए नेटम वोटम, वहाँ पे भी आर्चिगोनिया खत्म हो जाता है। लेकिन एंथ्रीडिया नहीं होता है भैया, एंथ्रीडिया शुरुआत से नहीं होता है, एंथ्रीडिया का डेवलपमेंट बाद में आया, ठीक है, एंजियोस्पर्म में। तो आर्चिगोनिया प्रेजेंट होगा but antheridia absent in gymnosperm, ये बनता है आपका मोस्टली एनजीओ में। Seed of Pinus were dispersed by, तो डिस्पर्सल कैसे होता है पाइनस के सीड का, तो आपसे पूछ रहा है तो आप बताएंगे भैया एनिमोकोरस होता है, विंड होता है, विंड से डिस्पर्स होता है, हवा चलती है अब गिर जाते हैं ना। पाइनस का जो फीमेल कोन होता है मैच्योर होने में कितना टाइम लगता है, तो भैया ये क्वेश्चन उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन आप याद कर लो, कोई चीज़ पता नहीं एग्जामिनर का कब मूड खसक जाए, खिसक जाए और कैसा क्वेश्चन पूछ लेना, तो आप बताओगे कि 3 year is the correct for the development of mature female cone. Triangular outline of needle is found in, तो देखो ट्रायंगुलर आपसे यार ट्राइफोलियर इस पर के बारे में पूछ रहा है, ज़्यादा दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है। पाइनस रॉक्सबर्गी हो गया, पाइनस जिरार्डियाना हो गया और पाइन, एक पाइनस और है, ठीक है, उसमें तीन में देखा जाता है मोस्टली ट्राइफोलियर। मोनोफाइला में तो एक रहता है, सिल्वेस्ट्रिस में दो होता है ना, तो ऐसे करके आप कर लो, कर लेंगे। तो ओके ख़त्म हो गया है। तो यहाँ पे आप देख रहे होंगे यहाँ नीचे बहुत अच्छा सा लिखा है, join our full topic wise botany mock test series for upcoming botany entrance examination. तो यहाँ पे हम क्विज तो डेली कर ही रहे हैं गाइज, लेकिन अगर आप चाहते हैं कि आप और एक्स्ट्रा करें, अगर आप चाहते हैं, दिल से चाहते हैं, अगर हम आपके लिए बेहतर कर रहे हैं तो आप चाहे तो हमारा टेस्ट सीरीज ज्वाइन करें, आपका भी फ़ायदा होगा और आप हमें इनडायरेक्टली सपोर्ट भी कर पाओगे, क्योंकि हम इतना कर रहे हैं तो सपोर्ट तो चाहिए हमें, ठीक है, कुछ तरह से मतलब इतने मेहनत कर रहे हैं तो आप ज्वाइन करेंगे, आपको नोट्स दिया जाएगा पढ़ने के लिए, बढ़िया नोट्स रहेगा।
आप अटेंड करेंगे मॉक टेस्ट, उसके बाद आपको PDF solution with video solution, और आप मॉक टेस्ट ज्वाइन करते हैं तो स्पेशल अटेंशन तो ऐसे भी मिल रहा है, तब थोड़ा ज़्यादा मिल जाएगा। एज सच मैं कहूँ तो आपके ऊपर है, ज्वाइन करोगे तो आपका फ़ायदा है, ठीक है। कल हम मार्फोलॉजी का मॉक टेस्ट करने वाले हैं। फीस है मॉक टेस्ट के लिए हंड्रेड रुपये फॉर वन मंथ, चार टेस्ट एक्सेस कर पाओगे, two eighty for the three month, ठीक है, आप चार ते बारह टेस्ट एक्सेस कर पाओगे, five fifty for six month आप फोर्टी टेस्ट एक्सेस कर पाओगे, मतलब फोर्टी टॉपिक, जैसे एल्गी, फंजाई, ब्रायो, जिम्नो, टेरिडो, तो हर एक टॉपिक से हंड्रेड हंड्रेड क्वेश्चन होता है ना, तो ज्वाइन कर सकते हो आप। चलते हैं, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching this video.